ऐसे हमने land conservation देखा, जैसे हमने resources conservation देखे, जैसे हमने बाखी की जो sustainable development, conservation के बारे में जब हमने चीजों को conserve करने के लिए हमने जब देखा, तो आप soil बता है कि सर मैं क्यों पीछे, सर मैंने को जब आप किया था, तो मुखे जोर में क्या मैंने तरह कुछ बगाड़ा था, तो म soil जो की erode हो सकता है, तो wind से भी, water से भी, फिर बात में waves होंगे, तो waves भी soil को erode करेंगे, तो कापी सारे ऐसे agents of erosion है, जो soil को क्या करेंगे, erode करेंगे, ये erosion and deposition के मैंसे क्या हो रहा है, soil का मुटते जाएगे, अब soil अगर नहीं होगा, तो क्या आपके lands में cultivation हो पाएंगे, land cultivation नहीं होगा, तो आपको foods आप तत मिलेंगे, वो क्या manufacturing industry तक पॉचेगा, नहीं, manufacturing industry तक पॉचेगा नहीं, तो service किस चीचेगा, अरे बाबा, अगर tomato उगेंगे, तो tomato ketchup बनेगा, और वो tomato ketchup बनेगा, तब तुमारे घर पे आएगा ना, तो लेकर क्या आएगा तुमारे घर विरकाल, खपडगाने के लिए, समझ रहा है, तो ये चीज़े होती है, कि soil conservation, again, it's our very important resources, तो इसको conserve करने का pattern, तो बहुत अलग-अलग होता है, जैसे, कि आप बोल सकते हो, terrace farming, तो जब अगर आप किसी, soil को conserve करने के लिए terraces बनाते हो, तो वो terrace बनने के वज़े से, कि water जो ह water की velocity कम होगे, soil erode होना, बनना है, दूसरी चीज़े, एक होता है, contour plugin, क्या होता है, यानि कि plugging करना, props cultivate करना, बट कैसे, with the contour lines, contour lines हमेशा, ऐसे होता है, loops में होता है, तो यानि कि आप जितने भी plants, bro कर रहे हो, plugging कर रहे हो, ऐसे plug कर रहे हो, ऐसे plug करने के वज़र से, होगा ये water जब होगा, उसके पास obstacles आजाए जितने बार water के पास obstacles मेलेगा, water क्या करेगा, erode होना है, erosion नहीं कर पार है, ये होगा, then erosion नहीं नहीं होगा, depreciation में नहीं होगा, तो ये चीज़े भी नहीं होगा, जब चीज़े कुछ तो इस इरोडी रहे होगी तो दिपॉसिट क्या होगी? तो यह हो जाता है आपका? कॉंटर बेड़ी ठीक है? यह एक दूसरी चीज है देन, soil conserve कभी कभी wind के वज़े से भी होगी तो strict farm होगी जैसे आपने shelterbelt की बारे शेखे तो आप अगर wind बनाओगे किसी चीज का अगर chain बनाओगे अगर plants का तो क्या होगा? कि plants की chain बनने के वज़े से wind को obstacles बनेगा और wind की velocity कम हो जाएगी और soil again erode? नहीं होगी तो यह एक soil conservation का यह भी step है तो आप देखो soil जब erode होता है तो कभी कभी जैसे आप देख सकते हो आप गरीज बताया है crack हो जाता है soil erode होता है कभी कभी landfall से जैसे landfall जैसे अगर आप mountain है rainy होने के वज़े से climate अच्छा नहीं होने के वज़े wet होने के विए जिस क्या हो जाता है earthquake volcanic eruptions के वज़े pressure create होता है जिसके जिसे landfall हो जाता है एक particular piece of land तूटकर दीचे की तरफ गिर जाता है तो जिसके जिसे क्या होता है काफी साने soils दीचे आता है तो यह एक भी reason हो सकता है तो बहुत सारे अलगलब reasons जिसके वज़े से erosions take place clear हुआ soil conservation में यही चीज़े है आपको में दिखाता है यह देखो sheet erosion होता है sheet erosion यानि की ऐसा erosion जो slope में आपको देखने ही मिलेंगे एक particular sheet erosion यानि की एक particular face mountain का erode हो रहा है इसलिव को sheet erosion को डिखे तो यह था sheet erosion यहाँ पर देख सकते है आप contour plugin ज्यादा करके आपको यह पश्मीर यह देख रहा हूँ इससे क्या होगा कि पानी के flow कम हो जाएगी और पानी का flow कम होने वेसे soil erosion नहीं होगा तो यह देखो terrace farming दिखने पे भी बहुत अच्छा लगता है तो यह हुआ और साथ में आपका soil भी erode करने को बन करने यह conservation बहुत सकता है देखो strip dropping पूरे strips क्या होगे यह strips बाने के वैजे से wind block होता जाएगा यह strip के बार तो इसके मेंजे क्या होगा कि wind जब अंदर तर जाएगा है नहीं करेगा है तो यह strip dropping है यह देखो shelter belt लाइन से पूरे आप देख सकते हो एक लाइन से पूरे wind erosion नाओ इस इस शेपने तो यह दा हमारा topic जो हमने चाकर नमर बान हमारा topic complete complete